हलो इस्टूडेंट्स आज हम लोग मनविज्ञान में जांच की विधियां यानी चैप्टर टू के अंतरगत डेटा में दुत्यक प्रदत यानी सेकेंडरी डेटा को समझेंगे प्रदत संकलन यानी डेटा कलेक्शन का दुसरा तरीका भी होता है जिसे दुत्यक प्रदत या सेकेंडरी डेटा कहते हैं इस प्रकार के विकल्प में अध्यन करता स्वेम तथियों का संकलन न करके दुसरों दुआरा इकठे किये गए तथियों को प्राप्त करके अपनी अध्यन में उप्योग करता है तो ऐसे प्रदत को दुत्यक प्रदत कहते हैं असल में ऐसे प्रदत किसी अन्य व्यक्ति, एजेंसी या संस्था द्वारा प्राय अपने नीजी उप्योग के लिए संकलित या इकठे किये जाते हैं दुत्यक प्रदत यानी सेकेंडरी डेटा प्राप्त करने के दो श्रोथ होते हैं पहला व्याक्तिगत प्रलेक यानि Personal Documents जिसके अंतरगत लेटर यानि पत्र, संस्मरन यानि Memories, डाइरिया, व्याक्ति इतिहास यानि Case Study आधी आते हैं जबकि दूसरे तरीके में सारजनिक प्रलेक यानि Public Documents आते हैं, जैसे प्रकासित प्रलेक यानि Published Documents तथा अप्रकासित प्रलेक यानि Unpublished Documents आधी तो इस प्रकार ऐसे प्रदत वैज्यानिको द्वारा प्रस्तूत किये गये प्रकासित, पत्रिकाउं वपुस्तकों तथा अप्रकासित प्रतिवेदनों यानि Reports तथा संस्मरनों आधी में उपलम रता Secondary Data यानि दूत्यक प्रदत को गौन प्रदत या दूत्यक प्रदत के नाम से भी जाना जाता है पहला हम लोग नों क्या देखा था? प्राथमिक प्रदत और दूसरा दूत्यक प्रदत प्राथमिक प्रदत को मौलिक प्रदत, छेत्रिय प्रदत, पर्थमिस्तरिय प्रदत, आधार प्रदत आधी नामों से जाना जाता है वहीं दूत्यक प्रदत को Secondary Data, गौन प्रदत और दूत्यक प्रदत के नाम से भी जाना जाता है तो इन दोनों तरीकों के द्वारा मनोविज्ञानिक अध्यन के लिए डेटा यानी प्रगदत इकठे किये जाते हैं और इन प्रगदतों का काम रिशर्च में किसी भी प्रकार के जानकारी के लिए उपलब्ध होते हैं जिनका प्रियोग किया जाता है विभिन तरह के अनुशंधानों में अब हम लोग मनोविज्ञान की कुछ महत्पोन विधियों का उलेक करेंगे हम वहाँ समझने की कोशिस करेंगे कि क्या-क्या मेथर्स हैं जो की मनोविज्ञान यानि साइकलोजी में उपियोग में लाए जाते हैं तो विभिन विश्यों के अध्यान के लिए विभिन विधियों का उपियोग होता है इसी प्रकार मनोविज्ञानिक अध्यान के लिए कुछ बैज्ञानिक विधियां भी होती हैं जिनमें प्रमुख है अंतर निरिक्षन विधी। दुसरा है वस्तुनिस्ट प्रेक्षन विधी, यानि Objective Observation Method तीसरा है प्रयोगात्मक विधी, यानि Experimental Method चोथा है सहसंबंधात्मक विधी, यानि Correlational Method पांचवा है सरवेक्षन विधी, यानि सरवे मेथड छठा है मनोवज्यानिक परिक्षन विधी यानि psychological testing method और सात्मा है व्यक्ति इतिहास विधी यानि case study method तो हम यहाँ सबसे पहले देखेंगे introspection method यानि अंतर निरिक्षन विधी अंतर निरिक्षन विधी मनोवज्यान की प्राचिंतम विधी है जैसा कि इस विधी के नाम से स्पस्थ होता है कि यह दो शब्दों के मेल से बना है अंतर यानि आत्म यानि इंटर प्लस निरिक्षन यानि इंस्पेक्षन अतर इसका साब्दिक अर्थ हुआ अपने आत्म का स्वेम निरिक्षन करना कोई व्यक्ति अपने आत्म का प्राथ्मिक ज्यान वो श्वेम ही प्राप्त कर सकता है इसलिए मनोविज्यान में व्यक्ति के व्यवहार का विशलेशन संपन करने के लिए आंतर निरिक्षन द्वारा प्राप्त ज्यान का विशेश महत्व है इसके अंतरगत व्यक्ति स्वेम अपनी भावनाओं का आत्मगत निरिक्षन करता है जब मनोविज्ञान दर्शन सास्त्र का अंग माना जाता था तब इस विधी का उपयोग उस समय के दर्शन सास्त्रियों ने बहुत अधिक किया आत्मा के अधियन के लिए कोई अन्य उपयुक्त विधी उस समय नहीं थी और नहीं हो शक्ती थी इस विधी का मनोविज्ञान में प्रथम प्रयोग वूंट ने किया है उस समय इस विधी का प्रयोग चेतन अनुभाओं यानि conscious experiences की व्याख्या करने विशलेशन करने और उनके तक्तूओं के अधियन में किया जाता था ओके स्टूडेंट्स आगले क्लास में हम इसकी विशय में फिर से पढ़ेंगे that's all, thank you